नौवां महीना स्टार्ट हो गया है और बहुत ज़्यादा मुझे दर्द होता है, पेट के निचले हिस्से में चला जाता है, साथ ही पिंडलियों में भी बहुत ज़्यादा दर्द होता है और पैरों में भी बहुत ज़्यादा दर्द होता है, नींद नहीं आती है, प्रॉपर मीठा खाने का मन होता है और ऐसा मन मतलब वेजाइना में भी बहुत ज़्यादा दर्द होता है, पॉटी करते समय वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा पेन होता है। तो मुझे क्या होगा, गर्ल्स होगी या फिर बॉय होगा, इस तरह के मेरे को बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं। तो ये सवाल पूछा था मुझे, काफ़ी लोगों ने ये चीज़ जो है मेरे साथ शेयर करा है और मुझसे पूछा है। तो देखिए आज की वीडियो में आपको पूरी जानकारी, आपके सवालों के सब जवाब मिल जाएंगे, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, ठीक है। देखिए आपका नौवां महीना जब लग गया है ना तो आपको दर्द स्टार्ट हो गया है। तो देखिए नौवां महीना जब लग जाता है तो दर्द जो होता है, फॉल्स लेबर पेन जो है वो स्टार्ट हो जाते हैं। तो इस वजह से जो है दर्द आपके पीठ से पेट तक आता है, पेट से पीठ तक जाता है, ठीक है। तो ये इस वजह से होता है। तो कई लोग बोलते हैं ना कि पेट में जो दर्द होता है, अगर पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है तो बेटा होता है, ठीक है, और ऐसा कहा जाता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि पेट के जो निचले हिस्से में ऐसा कहा जाता था, मेरी प्रेगनेंसी में ऐसा हुआ था कि मेरा जो बेटा था वो पेट के निचले हिस्से में था, ठीक है। तो का, काफ़ी लोग बोलते हैं कि निचले हिस्से में अगर हो तो वो बेटा होता है और ऊपर की साइड में होता है तो बेटी होती है। तो देखिए मैं आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ कि अगर फर्स्ट प्रेगनेंसी होती है तो आपको ऊपर की साइड ही दिखाई देगा, ठीक है। अगर आपकी सेकंड प्रेगनेंसी होती है तो आपका पेट जो है थोड़ी सी नीचे की साइड में जो है लटक जाता है। तो इससे आप हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं कर सकते कि लड़का ही होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए आपके वेजाइना में दर्द होता है, आपकी पिंडलियों में। तो मुझे भी लड़के के टाइम पे बहुत ज़्यादा जो है सीधे पैर में नस चढ़ती थी, बहुत ज़्यादा पेन होता था। और कभी-कभी क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा हम थक जाते हैं, बहुत ज़्यादा खड़े-खड़े अगर कोई काम करते तो भी दर्द होने लगता है। तो इसका रीज़न ये भी हो सकता है। मैं आपको यहाँ पे क्लियर हर चीज़ करती जा रही हूँ, सबके रीज़न भी बता रही हूँ कि किस रीज़न की वजह से हो सकता है, क्योंकि किसी भी सिम्टम्स का ना हंड्रेड परसेंट मैं आपको श्योरिटी नहीं दे सकती कि हाँ हंड्रेड परसेंट लड़का ही होगा या लड़की होगी। जो मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस था वो आप लोग के साथ मैं बता रही हूँ। साथ ही मुझे ना मीठा खाने का बिल्कुल मन नहीं होता था, मुझे चटपटा खाने का मन होता था। कई लोग बोलते हैं कि मीठा खाने का मन होता है तो लड़की होती है और चटपटा खाने का मन होता है तो लड़का होता है। तो फ़िलहाल इसके बारे में मुझे हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहूँगी, लेकिन हाँ मेरे केसेस में ये सही था कि मुझे चटपटा खाने का मन था, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो पिंडली होती है, पिंडली में भी दर्द होता है क्योंकि पिंडली में खड़े खड़े बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है। वेजाइना में दर्द इसलिए होता है क्योंकि इसका रीज़न ये भी होता है कि आपका जो बेबी है नीचे की तरफ नाइन्थ मंथ लग गया है आपका और बेबी जो है नीचे की तरफ आने लगा है, ठीक है। तो आपके वेजाइना में काफ़ी ज़्यादा दर्द आपको महसूस हो सकता है। तो इसका देखिए बिल्कुल ये कनेक्शन लड़का या लड़की से नहीं होता है। ये कुछ सिम्टम जो है जो भी आपको जो सिम्टम्स दिखने को मिल रहे हैं वो आपके नाइन्थ मंथ में दिखना स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि ये आपकी डिलीवरी की तरफ इशारा करते हैं, ठीक है। बाकी देखिए पेन होना, पिंडलियों में पेन होना, ये भी आपका बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि आपका पेट जो है नीचे की तरफ झुकाव ज़्यादा हो जाएगा और फिर आपको बहुत ज़्यादा थकान वगैरह होती है, तो पिंडलियों में भी बहुत ज़्यादा दर्द होता है। कभी-कभी ये कमज़ोरी से भी होता है, क्योंकि मेरे केसेस में बहुत ऐसा होता था, तो मैंने डॉक्टर्स को जब दिखाया था तो डॉक्टर्स ने बताया कि ये कमज़ोरी की वजह से भी होता है, या फिर आप बहुत ज़्यादा देर पैर लटका के बैठे हैं या फिर बहुत ज़्यादा देर खड़े हैं तो भी हो सकता है, ठीक है। तो काफ़ी लोग ये बोलते थे कि नहीं ये लड़के के टाइम पे होता है, लेकिन अब क्या इसकी सही रिज़ल्ट है, क्या मतलब सही हो सकता है, ये नहीं कह सकते, क्योंकि आप सिर्फ चांसेस मतलब इन लक्षणों के थ्रू चांसेस हो सकते हैं कि आप लड़का होने का चांसेस हो सकते हैं, लेकिन हंड्रेड परसेंट आपको कभी भी इन लक्षणों पे विश्वास नहीं करना है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट कोई भी गारंटी नहीं ले सकता, ठीक है। तो आई होप कि मैंने आपके जितना भी सवाल थे उसको क्लियर कर दिया होगा, सबके मैंने आंसर दिए हैं और आपको बता भी दिया है कि किनका किस रीज़न से ऐसा होता है, ठीक है। इनके रीज़न भी होते हैं ना, बहुत सारे रीज़न्स होते हैं। जब आपकी प्रेगनेंसी स्टार्ट होती है, आपका आठवां नौवां महीना चलता है, तो ये सारी कंडीशन होती ही है। तो आपको कभी भी ये नहीं सोचना है कि लड़का होगा, भगवान की देन है, जो भी हो बस अच्छे हो। आपको दुआ करना है कि जो भी बच्चा हो बस स्वस्थ हो और एकदम हेल्दी पैदा हो, ठीक है। आई होप कि ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा है तो वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करिए और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके बाद भी अगर कोई सवाल है आपका तो आप पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पर, तब तक के लिए बाय बाय।